दोस्तों नमस्कार। कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट के बारे में कुछ और जानकारियाँ निकल कर आ रही हैं। ये जानकारियाँ और भी चीज़ों को कंफ्यूज कर रही हैं। इनमें बताया गया है कि ये एंट्रेंस टेस्ट के तीन हिस्से होंगे, तीन सेक्शन होंगे। पहले सेक्शन में लैंग्वेजेस हैं, दूसरे में डोमेन सब्जेक्ट्स हैं और तीसरा जनरल टेस्ट है। जनरल टेस्ट में एप्टीट्यूड रहेगा, लॉजिकल एनालिटिकल रीजनिंग रहेगी। सेक्शन वन में भाषाएँ रहेंगी यानी लैंग्वेजेस रहेंगी, आप कोई दो लैंग्वेज चुन सकते हो। सेक्शन टू में डोमेन सब्जेक्ट्स रहेंगे और आप 27 में से छह डोमेन सब्जेक्ट्स चुन सकते हो। उसके अलावा जिन यूनिवर्सिटीज में आप जाना चाहते हो, फॉर्म भरते समय आपको उनकी लिस्ट भी चुननी है। लैंग्वेजेस का चुनाव करते समय आपको ध्यान रखना है कि जिन यूनिवर्सिटीज में आप जा रहे हो, जिन कॉलेज में आप एडमिशन लेना चाहते हो, वहाँ पर ये वाली लैंग्वेज चलती हैं कि नहीं चलती। मान लीजिए आप दिल्ली विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना चाह रहे हो तो यहाँ पर कन्नड़ या तमिल अगर आप भरेंगे तो आपको कठिनाई आ सकती है। डोमेन सब्जेक्ट्स के बारे में कहा गया है कि आप छह सब्जेक्ट्स का चुनाव कर सकते हो सत्ताईस सब्जेक्ट में से, लेकिन उसके साथ एक राइडर भी लगाया गया है। उसमें कहा गया है कि आप सिर्फ वही सब्जेक्ट चुन सकते हो जिसका चुनाव आपने बारहवीं के इम्तिहान में किया था। इसका तात्पर्य यह निकलता है कि अगर बारहवीं में आप साइंस के विद्यार्थी थे और आपने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, अंग्रेजी और पांचवा मान लीजिए कंप्यूटर साइंस, इंजीनियरिंग ग्राफिक्स में कोई लिया था, तो ये पाँच सब्जेक्ट्स का ही आप चुनाव कर सकते हो। अगर आप कॉमर्स या इकोनॉमिक्स या ह्यूमैनिटीज का कोई सब्जेक्ट लेना चाहोगे तो इस राइडर के अनुसार उसको आप नहीं ले सकते। अखबार में जो खबरें आ रही हैं वो और भी ज्यादा कंफ्यूजन कंफ्यूजन फैला रही हैं। एक तरफ कहा जा रहा है कि साइंस के विद्यार्थी ह्यूमैनिटीज में भी एडमिशन ले सकते हैं इस कॉमन यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट के अनुसार, इसके स्कोर के अनुसार। जब साइंस के विद्यार्थियों को आप सिर्फ वही सब्जेक्ट चुनने की इजाजत दोगे जो सब्जेक्ट उसने बारहवीं में चुने हैं, तो ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट कैसे चुनेगा? अब यूनिवर्सिटीज जो एडमिशन देंगी वो एडमिशन देंगी इस एंट्रेंस टेस्ट के स्कोर के आधार पर, और उन सब्जेक्ट्स में आपको एडमिशन देंगी जिन सब्जेक्ट्स को आपने इस तथाकथित एंट्रेंस टेस्ट में क्लियर किया है।
जो विद्यार्थी बारहवीं का इम्तिहान देके अपने सब्जेक्ट के अनुसार एडमिशन लेते थे, उनके लिए किसी किस्म की कठिनाई नहीं थी। जिन विश्वविद्यालयों में या जिन महाविद्यालयों में सब्जेक्ट पढ़ाए जाते थे, वहाँ पर वो अप्लाई करते थे। अब अगर आप स्ट्रीम चेंज करना चाह रहे हैं तो इस अखबार की खबरों के अनुसार आपको उस स्ट्रीम के सब्जेक्ट क्लियर करने पड़ेंगे, जो छह सब्जेक्ट आपको डोमेन सब्जेक्ट के रूप में आपको क्लियर करने हैं। एक और इसमें विचित्र बात कही गई है कि किसी प्रकार की कोई सेंट्रल काउंसलिंग नहीं होगी, यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराएगी, वो किसी प्रकार की कोई सेंट्रल काउंसलिंग की व्यवस्था नहीं करेगी। और जिस भी विश्वविद्यालय में आपको एडमिशन लेना है, जिस भी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है, उसकी काउंसलिंग में जाकर आपको पुनः आवेदन करना होगा। और ये सेंट्रल यूनिवर्सिटीज एंट्रेंस टेस्ट के स्कोर के आधार पर वो लोग मेरिट लिस्ट बनाएँगे और उसमें आपको एडमिशन देंगे। इसमें कहीं भी स्पष्ट नहीं किया गया कि स्पोर्ट्स कोटा के तहत जिन छात्र छात्राओं को famous architect, famous colleges, famous universities admission देती थी, उनकी खेलों में रुचि, खेलों में कौशल के आधार पर उनके लिए क्या व्यवस्था की गई है। ऐसा प्रतीत होता है कि आनंद फानंद में एक नई योजना बना ली गई और धीरे धीरे करके उसके बारे में सूचनाएँ पब्लिक डोमेन में डाली जा रही हैं। इसकी विस्तृत विस्तृत जानकारी अखबारों के माध्यम से माननीय शिक्षा मंत्री को देनी चाहिए। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी को इसकी विस्तृत जानकारी देनी चाहिए। समय बहुत कम है, जुलाई में आप कह रहे हैं इसके इम्तिहान लेंगे और ये भी बताया जा रहा है कि पाँच छह दिन तक सुबह की शिफ्ट में और दोपहर की शिफ्ट में इसके इम्तिहान चलेंगे। यानी इसमें और जो कठिनाई आने वाली है वो ये भी रहेगी कि जिसने फला तारीख को पेपर दिया था उसका पेपर आसान आ गया और जिसने किसी और तारीख को इम्तिहान दिया था उसका पेपर कठिन आ गया। इस तरह की विसंगतियों से बचने के लिए जरूरी यह है कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन अपने इस निर्णय पर पुनः विचार करे। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी सारी बातों को स्पष्ट करके बताए। शुभकामनाएँ, नमस्कार।